Hello friends, my name is Ravi and welcome to all in my channel Study Bazaar. तो फ्रेंड्स आज है आपका 14 फरवरी SSC GD constable का एग्जाम पूरे दिन का ओवर हो चुका है, ठीक है। तो इस वीडियो में हम लोग कवर करेंगे आपका फर्स्ट शिफ्ट, सेकंड शिफ्ट और थर्ड शिफ्ट का आए हुए मैथ के क्वेश्चन को, ठीक है। तो जिन लोगों का आने वाले समय में एग्जाम है या फिर आपका आने वाले दिनों में एग्जाम है, तो आप लोग देख के एक बेसिक से आइडिया लगा लीजिए कि किस टाइप से आपका मैथ का पैटर्न पूछा जा रहा है, ठीक है, ताकि आप उसी टाइप के मैथ की प्रैक्टिस कर सकें, ठीक है। तो चलिए उससे पहले वीडियो को शुरुआत करते हैं बिना किसी टाइम वेस्ट के। तो फ्रेंड्स इसे देख सकते हैं आपके सामने क्वेश्चन है। तो यहाँ पास एक बार फिर से मैं बोलना चाहता हूँ सेशन स्टार्ट करने से पहले यहाँ पास आपको डाटा थोड़ा इधर से उधर आपको देखने को मिल सकता है, बात बाकी आपका पूरे pattern 100% same to same है, ठीक है। तो आप लोग देख लीजिएगा, ठीक है, और इसी टाइप की क्वेश्चन की प्रैक्टिस कीजिएगा, ठीक है। और फ्रेंड्स अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा, ठीक है, और साथ में अपने फ्रेंड्स लोगों में भी शेयर कर दीजिएगा, ठीक है। तो चलिए आप क्वेश्चन की ओर आते हैं। तो देखिए आपका फर्स्ट क्वेश्चन कुछ इस टाइप से पूछा गया था। देखिए क्या बोला गया आपका, अंकित मूल्य 1260 है, 31% का छूट दिया गया, उसके बाद 15% का लाभ हुआ, तो क्रय मूल्य बताएं, ठीक है। बोला जा रहा है कोई वस्तु है जिसका दाम आपको क्या बताया जा रहा है, अंकित मूल्य मतलब 1260 है, उसमें क्या बोला जा रहा है 31% का छूट दे दिया जाता है, ठीक है, उसके बावजूद उसको 15% का लाभ होता है, ठीक है। तो आपसे क्रय मूल्य पूछा था, यानी आपसे सीपी पूछा था। तो यहाँ पर पहले अंकित मूल्य कितना है, तो 1260 है, ठीक है। मैं इसको हटा देता हूँ, ये आपका 1260 अंकित मूल्य है। आपको क्या बोला, 31% छूट पे जब वो बेचता है, मतलब क्या मतलब हुआ कि अगर 31% अगर वो छूट दे रहा है तो फिर वो बेच कितने में रहा होगा। तो देखिए 100% में मान लीजिए आपका वो अंकित मूल्य है, 31% आपका छूट दे दिया तो बचा कितना प्रतिशत, तो आपका बचा 69%। तो यहाँ पर मैं लिख ले रहा हूँ 69%, ठीक है, क्लियर है, उम्मीद करता हूँ आप लोग समझ रहे होंगे। तो ये मेरा क्या आया, ये मेरा आया आपका विक्रय मूल्य, ठीक है, जो उसको बोलते हैं आपका सेलिंग प्राइस आया ना। आपका इतना इसको सॉल्व करेंगे तो मेरा विक्रय मूल्य देगा। अब देखिए अब क्या बोला गया था आपसे प्लस कि जब वो जो इतने में बेचा तब जाकर उसको 15% का लाभ हुआ है, ठीक है। तो जब 15% का लाभ हुआ है तो आपसे क्रय मूल्य पूछा था। तो देखिए ये मेरा क्या आया, तो ये मेरा विक्रय मूल्य आया। अब हमको क्या निकालना है, तो क्रय मूल्य। तो हमको पता है ये मेरा आपका विक्रय मूल्य है, तो हम क्रय मूल्य किस तरीके से निकालेंगे, तो बस इसी में आप क्या करते हैं, हम लोग 100 से गुना कर देते हैं और आपका बटा किससे करते हैं, तो आपका देखिए यहाँ लाभ हुआ है तो क्या होगा, 100 प्लस लाभ मतलब प्रॉफिट परसेंट, मतलब आपका लाभ हुआ आपका प्रतिशत, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा 100 प्लस 15 तो 115 होगा, ठीक है। अगर आपसे घाटा बोलता तो फिर आप 100 माइनस कर देते, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा 115 हो जाएगा, क्लियर है। अब देखिए ये 100 100 मेरा कट गया। अब यहाँ से देख लीजिए, यह देख लीजिए 23 का पाड़ा में ये आपका 3 बार में कट जाएगा, ये 23 का पाड़ा में 5 बार कट जाएगा, ठीक है। अब ये 5 आपका इससे काट लीजिए तो क्या हो जाएगा आपका ये 25, 125 और 2, ठीक है। अब यहाँ से मेरा गुना कर लीजिए तो 3 2 6, 5 3 15, एक कैरी, या 3 2 6 1 7, यानी मेरा इसका आंसर क्या हो जाएगा 756, ठीक है फ्रेंड्स। तो उम्मीद करता हूँ आप लोगों को समझ आया होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। और फ्रेंड्स यहाँ से आपका क्वेश्चन बहुत पूछे जा रहे हैं, ठीक है। प्रॉफिट लॉस से क्वेश्चन आपका अच्छा खासा देखने को मिल रहा है, ठीक है। आपका कुछ कुछ शिफ्ट में ज़्यादा आपका प्रॉफिट लॉस पूछ लिए जा रहा है, ठीक है। मैथ का पैटर्न फ्रेंड्स ऑलमोस्ट अगर देखा जाए तो पिछला 3-4 दिन के आपका फिफ्टी से सिक्सटी आपका परसेंट आपका क्वेश्चन मिलते मिलते आ रहा है, ठीक है। बाद बाकी कुछ कुछ आपको चेंजेस को देखने को मिल रहा है, ठीक है। मैं आपको आगे बताता हूँ किस किस टाइप का क्वेश्चन आज देखने मिला है फिलहाल। और हाँ, और अब जो लोग आपका तैयारी कर रहे हैं आपका जीडी के लिए, तो फ्रेंड्स मैं बोलना चाहता हूँ, मैं जो भी वीडियो आप लोगों को करा रहा हूँ, मतलब कि आपका ग्यारह तारीख से वो सारे वीडियो को देख सकते हैं, ठीक है। वहाँ पास आप अगर उसको सबको कवर करके चलते हैं तो फ्रेंड्स आप अच्छा स्कोर कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पास पेपर बहुत ही ईजी आ रहा है, बस आपको तरीके आने चाहिए किस तरीके से जल्दी जल्दी उसको सॉल्व कर सके, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आते हैं। तो ये रहा मेरा नेक्स्ट क्वेश्चन। तो यहाँ देखिए क्या आपसे कुछ बोला गया, रेलगाड़ी से क्वेश्चन है, आपका ट्रेन से क्वेश्चन है। तो क्या बोला गया इस क्वेश्चन में, रेलगाड़ी किसी खंभे को पंद्रह सेकेंड में पार पार कर लेती है, ठीक है। यहाँ पर लिखा होगा पार कर लेती है, क्लियर है, तथा सौ मीटर लंबे प्लेटफॉर्म को पच्चीस सेकेंड में पार करती है, ठीक है। तो रेलगाड़ी की लंबाई बताएं। तो देखिए फ्रेंड्स क्वेश्चन में एक बार फिर से आप लोगों को समझा दे रहा हूँ क्या बोल रहा है आपका, रेलगाड़ी किसी खंभे को पंद्रह सेकंड में पार कर लेती है तथा सौ मीटर लंबे प्लेटफॉर्म को पच्चीस सेकंड में पार करती है। तो रेलगाड़ी की लंबाई पूछी गई है, क्लियर है। उम्मीद करता हूँ आप लोगों को समझ आया होगा, ठीक है। तो यहाँ पर क्या बोला जा रहा है आपका कि कोई रेलगाड़ी है जो कि आपका खंभा को पार कर ले रहा है पंद्रह सेकेंड में, यानी आप समझ गए। और मेरे को रेलगाड़ी का लंबाई पूछा है यहाँ पास। तो सबसे पहले आप सोचिए, रेलगाड़ी खंभा को पार कर रहा है और एक आपका प्लेटफॉर्म को पार कर रहा है, ठीक है। तो उसका गति क्या होगा, दोनों जगह आपका सामान्य होगा, क्लियर है। दोनों जगह गति सामान्य होगा तो हम दोनों जगह को बराबर कर लेते हैं। तो आपका स्पीड इक्वल टू क्या होता है, यानी गति इक्वल टू क्या होता है, तो आपका डिस्टेंस बाय टाइम, यही होता है, ठीक है। तो अब हम दोनों को इक्वल कर लेते हैं। तो जब आपका वो जो आपका कि क्या था आपका, ये खंबे को जब पार कर रही थी तो कितना सेकंड ले रही थी, तो पंद्रह सेकंड, यानी डिस्टेंस क्या हो जाएगा, जब आपका वो आपका जब वो खंबे को पार करेगी तो खुद का ट्रेन का ही आपका डिस्टेंस हो जाएगा। तो यहाँ पर मैं ट्रेन को टी मान लेता हूँ और मुझे वही खोजना भी है, तो टी बटा क्या होगा, पंद्रह सेकंड में पार कर रहा था, क्योंकि आपका गति क्या होता है, तो डिस्टेंस बटा टाइम, ठीक है। अब मैं बराबर कर दे रहा हूँ किससे, तो आपका जो आपका प्लेटफॉर्म को पार कर रहा था, तो अब प्लेटफॉर्म को पार करेगा तो उसका क्या हो जाएगा डिस्टेंस, तो यहाँ पास हो जाएगा उसका ट्रेन का, ट्रेन का अब प्लस जोड़ किसका हो जाएगा, तो आपका प्लेटफॉर्म का लंबाई, यानी प्लेटफॉर्म का लंबाई कितना, तो सौ। तो बस इसको सॉल्व कर लीजिए। और कितने सेकंड में पार कर रहा तो पच्चीस सेकंड में, तो पाँच का पाड़ा में ये तीन कट जाएगा, यहाँ से पाँच का पाड़ा में पाँच बार में कट जाएगा। तो देखिए मैं आपको डायरेक्ट करके दिखा दे रहा हूँ, तो ये आपका फाइव टी हो जाएगा, ठीक है। यहाँ फाइव टी हो गया, मैं आपको दिखा देता हूँ, फाइव टी इक्वल टू हो जाएगा, और ये आपका यहाँ से वहाँ चल जाएगा तो आपका थ्री टी हो जाएगा, थ्री टी हो गया, और यहाँ पास आपका तीन गुना सौ यानी आपका तीन सौ हो गया। तो अब थ्री टी यहाँ आ जाएगा तो क्या आ जाएगा आपका, यहाँ पास आपका हो जाएगा टू टी इक्वल टू ये आपका तीन सौ, तो टी का वैल्यू क्या आ जाएगा डेढ़ सौ, ठीक है फ्रेंड्स। उम्मीद करता हूँ आप लोगों को समझ आएगा। तो इसका आंसर मेरा डेढ़ सौ होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। और आपका ट्रेन से क्वेश्चन आपका हर शिफ्ट में पूछा जा रहा है, ठीक है, तो आप लोग देख सकते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अब आपका ये रहा नेक्स्ट क्वेश्चन। तो यहाँ देखिए क्या बोला आपका, एक आयात का क्षेत्रफल 360 सेंटीमीटर स्क्वायर है जो एक वर्ग का 90% बराबर है, वर्ग की भुजाएं बताएं। ठीक है फ्रेंड्स, तो उम्मीद करते हैं आप लोग समझ गए होंगे क्या बोला जा रहा है। कोई आपका आयात है, ठीक है, ये मान लीजिए आपका एक आयात है जिसका क्षेत्रफल आपको दे दिया 360 सेंटीमीटर स्क्वायर, क्लियर है। अब क्या बोल रहा है, ये जो उसका क्षेत्रफल है वो आपका एक वर्ग का, एक वर्ग का 90% बराबर है। मतलब इसका कुछ भी होगा, इसका जो भी क्षेत्रफल होगा इसका 90% ही है आपका 360 सेंटीमीटर स्क्वायर, मतलब इसका आपका क्षेत्रफल। उम्मीद कर रहा हूँ आप लोग समझ रहे होंगे। तो आपसे क्या पूछा, वर्ग की भुजाएं बताएं। तो चलिए सिंपल है, क्या करना है, देखिए क्या है, आयात का आपको क्षेत्रफल क्या दे दिया, तो 360 दे दिया, जो कि आपका 90% है किसका, आपका वर्ग का। तो देखिए जब उसका 90% है और इसका वर्ग का क्षेत्रफल का, तो बताइए अब उसका 100% कितना होगा, मतलब आपका वर्ग का क्षेत्रफल होगा कितना। जब ये आपका 90% है 360, तो आपका 100% क्या हो जाएगा, तो आपका 90 इसको ये करके ये आप कर लीजिए, तो क्या हो जाएगा 90 चार बार में, तो 4 गुना 100, यानी क्या हो जाएगा मेरा, यानी आपका वो वर्ग है वो कितना क्षेत्रफल का है, तो ये आपका 400 क्षेत्रफल का, ठीक है। तो बस यही तो पूछा है आपसे, वर्ग की भुजाएं बताएं। जब आपके पास क्षेत्रफल आ गया तो आप भुजा निकाल सकते हैं, क्या हो जाएगा आपका, ये आपका भुजा स्क्वायर होता है, यानी आपका एरिया, तो यानी ए स्क्वायर क्या हो जाएगा, तो आपका 20 हो जाएगा, ठीक है, यानी आपका 20 हो जाएगा। तो मेरा इसका आंसर क्या बनेगा, 20 बनेगा, ठीक है फ्रेंड। तो उम्मीद करता हूँ आप लोगों को समझ आया होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं आपका। तो ये रहा मेरा नेक्स्ट क्वेश्चन। तो यहाँ देखिए क्या बोला आपसे, पाँच बटा चौबीस में क्या घटाया जाए कि प्राप्त भिन्न सात बटा अड़तालीस हो, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ आप लोग समझे होंगे क्या बोला जा रहा है आपका, पाँच बटा चौबीस है उसमें से क्या घटाया जाए, मतलब मैं मान के चलता हूँ क्या घटाया जाए, आपको वही बोल रहा है, तो यहाँ पर मैं मानता चलता हूँ कि आपका x घटाया जाए, ठीक है। और आपका क्या बन जा रहा है उसके बाद, तो साठ सात बटा अड़तालीस बन जा रहा है, ठीक है। तो सात बटा अड़तालीस, बस इसको आप सॉल्व कर लीजिए, तो ये वाला x आपका वहाँ चला जाएगा और ये वाला चीज़ आपका यहाँ आ जाएगा, ठीक है। तो आप इसका x का वैल्यू निकाल सकते हैं, जो आएगा आप उसको बोलेंगे ये आपका घटा के आपका सात बटा अड़तालीस आपको प्राप्त हो जाएगा, ठीक है फ्रेंड्स। तो उम्मीद करता हूँ ये आप लोग कर लेंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। ये रहा नेक्स्ट क्वेश्चन। तो यहाँ देखिए क्या बोला आपसे, एक वर्ग का क्षेत्रफल दूसरे वर्ग का क्षेत्रफल का दोगुना है, ठीक है। यदि पहली वर्ग का विकर्ण दस रूट टू दिया है, ठीक है, तो दूसरे वर्ग का विकर्ण बताएं। तो फ्रेंड बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, यहाँ पर देख लीजिए आपका ये क्वेश्चन आपका रिपीट हो चुके हैं, ठीक है, इस टाइप के रिपीट हुए हैं, मतलब आपका कॉन्सेप्ट सेम चल रहा है मगर आपका इस टाइप का रिपीट हो चुका है, ठीक है। तो इसको ध्यान से समझिए क्या बोल रहा है, क्या बोला गया है, एक बात को समझिएगा, कोई वर्ग है, ठीक है, कोई एक वर्ग का क्षेत्रफल दूसरे वर्ग का क्षेत्रफल का दो गुना है, ठीक है, यानी आपका ये कोई वर्ग है, ये आपका इसका क्षेत्रफल दो गुना है, किससे, कोई दूसरे वर्ग से, क्लियर है, यानी आपका कोई दूसरा वर्ग है, ये आपका पहला वर्ग है, इसका क्षेत्रफल इसके से दो गुना है, ठीक है। अब क्या बोला जा रहा है, यदि पहली वर्ग का विकर्ण आपको दे दिया क्या, दस रूट टू दिया है, मतलब का टेन रूट टू, यानी इसका विकर्ण क्या दे दिया है, तो दस रूट टू दे दिया है। अब आपसे बोला क्या है, तो, तो दूसरे वर्ग का विकर्ण बताया, यानी आपका इसका विकर्ण पूछा गया, ठीक है। और ये क्वेश्चन फ्रेंड्स आज का आपका सेकंड शिफ्ट में पूछा गया था, ठीक है, तो आप लोग इसको देख सकते हैं। तो अब देखिए यहाँ करना क्या है, अब देखिए बात को समझिएगा, यहाँ पास आपको क्या करना है मैं बताता हूँ। तो इसमें कुछ नहीं करना है, सिंपल सा आपका क्या बोला गया था, अब मान के चलिए क्या बोला है, ये पहला वर्ग का आपको विकर्ण दे दिया, ठीक है, पहला वर्ग का विकर्ण क्या दिया, दस रूट टू दिया। तो आपका वर्ग का विकर्ण होता क्या है, तो रूट टू ए होता है, होता है। आप लोगों को उम्मीद करता हूँ ये फार्मूला सब पता होंगे और आप लोगों को सारे फार्मूले फ्रेंड्स आने चाहिए, ठीक है, तभी जाके आप एग्जाम में बना सकते हैं इजीली, ठीक है, क्योंकि वहाँ पर सबसे फार्मूला बेस्ड क्वेश्चन ही आपसे पूछ रहा है, ठीक है। तो यहाँ root two A equal to किसके बराबर हो जाएगा, तो ये आपका हो जाएगा दस रूट टू के बराबर हो जाएगा, क्लियर है। यही आपका वर्ग दिया हुआ भी है पहले से, सॉरी माफ कीजिएगा विकर्ण, तो यहाँ हो गया टेन रूट टू। अब देखिए रूट टू रूट टू कट गया, तो मेरा क्या आ गया भुजा इसका, तो दस आ गया, ठीक है। अब जब मेरा इसका भुजा दस आ गया तो मतलब इसका क्षेत्रफल कितना हो गया, बड़े वाले का क्षेत्रफल, तो बड़े वाले का क्षेत्रफल हो गया मेरा सौ, क्लियर है। यहाँ पास मेरा इसका क्षेत्रफल सौ आ गया। अब क्या बोला गया था, जो आपका बड़े वाला जो है आपका उसका क्षेत्रफल वो दूसरे वाला का दोगुना है, मतलब अब दूसरे वाला का क्षेत्रफल कितना होगा, तो पचास होगा। उम्मीद करता हूँ आप लोग समझ रहे होंगे। तो जब ये मेरा पचास हुआ तब आपको क्या बोला था, तो, तो, तो आपको क्या बोला था, तो दूसरे वर्ग का विकर्ण बताएं, तो अब इसका विकर्ण निकाल लीजिए। तो क्या होता है विकर्ण, तो रूट टू ए, ठीक है। अब देखिए रूट टू ए होता है। अब यहाँ बात को समझिएगा, यहाँ पास आपके पास क्षेत्रफल आया है, तो क्षेत्रफल को अब इसको इस, इसको अब इस, ये कीजिए तो आपका क्या हो जाएगा, तो ए स्क्वायर इक्वल टू पचास हो जाएगा। तो यहाँ पास अब जब इसको सॉल्व करेंगे तो यहाँ पास क्या आ जाएगा, तो फाइव रूट टू आ जाएगा, ठीक है, क्योंकि आपका यही होगा। उम्मीद करता हूँ आप लोग समझ रहे होंगे। तो यानी आपका भुजा क्या आ गया छोटा वाला का, तो फाइव रूट टू। अब ये कि आपका क्या किस यहाँ पास क्या हो जाएगा, तो यहाँ पर देखिए रूट टू ए होता है इसका आपका विकर्ण, तो यहाँ ए का वैल्यू क्या हो जाएगा, तो आपका फाइव रूट टू, तो यहाँ पर गुना क्या हो जाएगा, तो फाइव रूट टू, ठीक है। तो यहाँ का दो दो गुना हो जाएगा, दो हो गया, पाँच गुना दो, तो मेरा क्या हो जाएगा इसका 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 विकर्ण, तो ये दस हो जाएगा, ठीक है फ्रेंड्स। तो उम्मीद करता हूँ आप लोग समझे होंगे। तो बस इसका आंसर दस होता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर अब चलते हैं आपका। तो यह रहा मेरा नेक्स्ट क्वेश्चन। तो यहाँ देखिए क्या बोला आपसे, यदि 510 को ए बी सी के बीच इस प्रकार विभाजित किया जाए कि ए को बी के मिलने वाले रुपए का दो बटा तीन भाग मिले और बी को, यहाँ पर माफ कीजिएगा यहाँ पर बी को होगा, बी को सी के मिलने वाले रुपए का एक बटा चार भाग मिले, तो ए और बी का कुल योग कितना है। ठीक है फ्रेंड्स, तो उम्मीद करते हैं आप लोगों को समझ आएगा। और ये फ्रेंड्स क्वेश्चन आपका घुमा घुमा के पूछा जा रहा है, ठीक है। यहाँ पर आपको थोड़ा कंफ्यूज किया जा रहा है आपको ये सब बोल के, ठीक है। यहाँ पर आपको रेशियो ही दिया हुआ है, ठीक है। तो क्या बोला जा रहा है मैं आपको समझाता हूँ। आपका कोई ए है, बी है और सी है, ठीक है। ये तीनों के बीच में पाँच सौ दस रुपये आपका विभाजित किया जा रहा है। अब किस तरीके से विभाजित किया जा रहा है आपको ये बोला गया है। क्या बोला जा रहा है आपको, ए को बी के मिलने वाले रुपए का दो बटा तीन भाग है, यानी आपका ए को बी का मिलने वाला दो बटा तीन भाग है। मतलब आपका ए को क्या हो रहा था, जैसे देखिए ए को बी का मिलने वाले दो, ए को बी को, ए को बी को मिलने वाले, तो यह रहा नेक्स्ट क्वेश्चन। तो यहाँ देखिए क्या बोला आपसे, यदि 510 को ए बी सी के बीच इस प्रकार विभाजित किया जाए कि ए को बी के मिलने वाले रुपए का दो बटा तीन भाग मिले और बी को सी से मिलने वाले रुपए का तीन, तो ये रहा नेक्स्ट क्वेश्चन। तो यहाँ देखिए क्या बोला आपसे, यदि 510 को ए बी सी के बीच इस प्रकार विभाजित किया जाए कि ए को बी के मिलने वाले रुपए का दो बटा तीन भाग मिले, ठीक है, और बी और सी को मिलने वाले रुपए का एक बटा चार भाग मिले, तो ए और बी का कुल योग कितना है। ठीक है फ्रेंड्स, तो उम्मीद करते हैं आप लोगों को समझ आया होगा। यहाँ सिर्फ आपको लाइन थोड़ा सा इस तरीका से बोल के आपको कंफ्यूज कर रहा है, ठीक है, बाद बाकी आपको कुछ नहीं है, सिंपल सा क्वेश्चन है। क्या बोला जा रहा है मैं आपको समझाता हूँ। कोई आपका ए है, बी है और सी है, ये तीनों के बीच में पाँच सौ दस रुपये विभाजित किया जा रहा है। अब बोला जा रहा है किस तरीके से विभाजित किया जा रहा है, तो आपको यहाँ बोला गया ए को बी के मिलने वाले रुपए का दो बटा तीन भाग है, मतलब आपका ए को क्या बोला जा रहा है, ए को बी के मिलने वाले रुपए का तीन बट दो बटा तीन भाग है, मतलब आपका बी को तीन मिल रहा है तो आपका ए को कितना मिल रहा है, तो दो बटा तीन, मतलब आपका दो मिल रहा है, यानी आपका अनुपात में ही दिया हुआ है। उम्मीद करता हूँ आप लोग समझ रहे होंगे, ठीक है। अब आगे क्या बोला आपको, और बी और सी को मिलने वाले रुपए का एक बटा चार भाग है, ठीक है, तो यानी आपका अब देखिए क्या बोला आपको, देखिए यहाँ पर यहाँ पर और नहीं होगा, यहाँ पर को होगा, ठीक है, थोड़ा सा आपका लिखने में गलती हो गया। तो बी को सी के मिलने वाले रुपए का एक बटा चार भाग है, यानी बी को क्या मिल रहा है, तो एक बटा चार भाग मिल रहा है सी का, तो यानी सी को कितना मिल रहा होगा, यानी चार मिल रहा होगा, और बी को कितना मिलेगा, तो एक मिलेगा। ये तो रेशियो ही आपको दिया हुआ था, यानी आपका अनुपात ही दिया हुआ था, बस आपको समझना था। तो अब ये तीनों को मिला कर अनुपात निकाल लीजिए, तो आपका तीन हो जाएगा और यहाँ से आपका एक हो जाएगा, तो मेरा क्या हो जाएगा ये तीनों के बीच में अनुपात, तो ये आपका दो गुना एक तो दो और तीन एकम तीन और आपका चार तीन बारह, यानी आपका इस ये आपका अनुपात हो गया। अब इसी अनुपात पे लोगों को पैसा बटेगा, ठीक है फिर तो उम्मीद करते हैं आप लोग समझ रहे होंगे। तो यानी आपका यहाँ पर मैं, मैं हटा देता हूँ डायरेक्ट, तो ए बी सी के बीच में क्या बटेगा, तो दो था, तीन था और यहाँ बारह था, ठीक है। अब यानी इस अनुपात में लोगों के बीच में पैसा बटेगा तो कितना बट रहा था, पाँच सौ दस बट रहा था, यानी आपका कितना हो गया बारह तीन पंद्रह और पंद्रह दो सत्रह, यानी सत्रह रेशियो का वैल्यू कितना है, तो आपका पाँच सौ दस है। और आपसे पूछा क्या था, ए बी का कुल योग, यानी आपका दो और तीन, यानी पाँच रेशियो का वैल्यू पूछा था, तो बस पाँच रेशियो का वैल्यू निकाल दीजिए, तो क्या हो जाएगा ये आपका तीन बार में यानी तीस हो गया, और यहाँ पर कितना हो जाएगा ये आपका पाँच, यानी आपका क्या हो जाएगा आंसर इसका डेढ़ सौ हो जाएगा, ठीक है फ्रेंड्स। तो उम्मीद करता हूँ आप लोग समझे होंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। आपका ये रहा मेरा नेक्स्ट क्वेश्चन। तो यहाँ देखिए क्या बोला आपसे, एक घन का कुल सतह का क्षेत्र डेढ़ सौ सेंटीमीटर स्क्वायर है, उसका आयतन क्या होगा, ठीक है, ये आपका आयतन है, क्लियर है, ठीक है। चलिए क्या बोला जा रहा है आपका, एक घन का कुल सतह का क्षेत्र डेढ़ सौ सेंटीमीटर स्क्वायर है, उसका आयतन क्या होगा। तो फ्रेंड सिंपल सा क्वेश्चन है, क्या बोला जा रहा है, कोई आपका घन है, ठीक है, ये आपका कोई घन है, उसका क्या बोला, कुल सतह कितना दे दिया, डेढ़ सौ सेंटीमीटर स्क्वायर दे दिया, यानी आपको क्या दे दिया, तो आपको इसका टोटल सरफेस एरिया दे दिया, यानी आपका कुल सतह। तो क्या होता है आपका कुल सतह का फॉर्मूला, तो आपका सिक्स ए स्क्वायर होता है, जो कि मेरा किसके बराबर है, तो डेढ़ सौ के बराबर है, क्लियर है। अब यहाँ से पहले आप इसका भुजा निकाल लीजिए, तो ये आपका कट जाएगा, तो कितना हो जाएगा, ये आपका पच्चीस बार में कट गया, तो मेरा ए स्क्वायर क्या आ गया पच्चीस, यानी मेरा ए का वैल्यू क्या आ गया भुजा, तो मेरा ये आपका आ गया पाँच, ठीक है। अब आपसे क्या पूछा था, तो, तो उसका आयतन क्या होगा, तो ये आपका, ये आपका घन का आयतन क्या हो जाएगा, तो आपको पता होगा इसका आयतन क्या होता है, तो भुजा का क्यूब हो जाता है, हो जाता है, तो यानी मेरा क्या होगा, तो फाइव का क्यूब यानी क्या होगा एक सौ पच्चीस हो जाएगा, ठीक है, यानी मेरा एक सौ पच्चीस सेंटीमीटर क्यूब। उम्मीद करता हूँ फ्रेंड्स ये आप लोगों को समझ आया होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं आपका।
तो ये रहा मेरा नेक्स्ट क्वेश्चन। तो यहाँ देखिए क्या बोला आपसे, किसी गांव में पुरुष, महिला और बच्चे का अनुपात क्रमशः छः अनुपात चार अनुपात तीन है, तो महिला कितनी है उस गांव में यदि बच्चों की संख्या सत्ताईस सौ है। ठीक है, क्या बोला जा रहा है, आपका कोई गांव है जिसमें आपका पुरुष, महिला और बच्चे का अनुपात दे दिया क्या, तो छः अनुपात चार अनुपात तीन अनुपात दे दिया, और इसमें आपका ये पुरुष है, ये आपका महिला है और ये आपका बच्चा है। ठीक है, क्लियर है फ्रेंड्स, आपको ये बोल दिया। अब क्या बोला जा रहा है, तो महिला कितनी है उस गांव में, ठीक है, यानी आपका महिला पूछ रहा है, और साथ में क्या बोला, यदि बच्चों की संख्या सत्ताईस सौ है। तो अब देखिए सिंपल सा क्वेश्चन है, अनुपात दे दिया था आपको पुरुष का, महिला का और बच्चे का अनुपात दे दिया था। अब देखिए बच्चे का अनुपात क्या था, तो तीन अनुपात था। ठीक है, तो यानी मेरा ये तीन रेशियो का वैल्यू क्या दे दिया, तो सत्ताईस सौ दे दिया। ठीक है, आपसे पूछा क्या है, तो आपसे पूछा था क्या, तो महिला कितनी है उस गांव में, यानी आपसे चार, चार अनुपात का मतलब आपसे पूछा था इसका वैल्यू, तो जब तीन का मेरा वैल्यू आपका सत्ताईस सौ है तो एक रेशियो का वैल्यू क्या हो जाएगा, तो आपका नौ सौ हो जाएगा। ठीक है, तो आप इसका महिला का बता सकते हैं, तो चार रेशियो कितना हो जाएगा, तो नौ सौ गुना चार यानी क्या हो जाएगा, तो छत्तीस सौ आपका महिला है। ठीक है फ्रेंड्स, तो उम्मीद करते हैं आप लोगों को समझ आया होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं आपका। ये रहा नेक्स्ट क्वेश्चन। तो यहाँ देखिए क्या बोला आपसे, एक वस्तु को तीन सौ नब्बे रुपए में बेचकर बीस प्रतिशत का मुनाफा कमाता है तो वस्तु का क्रय मूल्य बताएं। तो सिंपल सा क्वेश्चन है, फिर से आपका तीन सौ नब्बे रुपया है और क्रय मूल्य आपसे पूछा है तो आपका क्या होगा, तो आपका गुना सौ हो जाएगा और कितना मुनाफा कमा रहा तो बीस प्रतिशत कमा रहा है। ठीक है, तो यानी आपका सौ प्लस बीस तो यानी एक सौ बीस हो जाएगा। ठीक है, मैं आपको ये बहुत बार बता चुका हूँ, अभी पिछला दो तीन दिन में आपका लगातार डायरेक्ट डायरेक्ट इस टाइप के क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। ठीक है, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, ये आपका दो का पाड़ा में पाँच बार में, ये आपका दो का पाड़ा में ये आपका छः बार में कट जाएगा, यहाँ से काट लीजिए तो छः छः छत्तीस, यहाँ छः छः करते तीन अब पाँच, यानी आपका पैंसठ हो जाएगा। ठीक है, उम्मीद करता हूँ आप लोगों को समझ आ रहा होगा। तो बस इसको गुना कर लीजिए, पाँच छः पाँच पच्चीस और दो छः पच्चीस और तीन दो बत्तीस, यानी कि क्या हो गया तीन सौ पच्चीस ही आपका आंसर हो गया क्रय मूल्य। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं आपका। ये रहा नेक्स्ट क्वेश्चन। तो यहाँ देखिए क्या बोला आपका, नौ हज़ार का पच्चीस प्रतिशत का बीस प्रतिशत का पाँच प्रतिशत क्या होगा। तो ठीक है, तो नौ हज़ार है, अब क्या बोला पच्चीस प्रतिशत, तो आप इसको देखिए पच्चीस प्रतिशत ऐसे लिखेंगे, ठीक है, तो ऐसे लिखेंगे तो बहुत थोड़ा सा आपका समय लगेगा, बीस प्रतिशत ऐसे लिखेंगे, फिर पाँच लिखेंगे, तो फ्रेंड इस तरीका से करेंगे तो थोड़ा सा आपको अजीब लगेगा, आराम से अजीब क्या लगेगा आपको, थोड़ा कैलकुलेशन बड़ा हो जाएगा। आप इसका डायरेक्ट कहते हैं फ्रैक्शन वैल्यू से भी बना सकते थे, यानी आप लोग जानते हैं पच्चीस प्रतिशत मतलब क्या होता है, तो एक बटा चार होता है। ठीक है, तो आप इसको डायरेक्ट लिखिए एक बटा चार। अब बीस क्या होता है आपका, तो क्या होता है एक बटा पाँच होता है, और आपका पाँच क्या होता है तो एक बटा बीस होता है। ठीक है, तो बस इसको सॉल्व कर लीजिए, क्योंकि अब आसानी से आप सॉल्व कर सकते हैं। तो जीरो जीरो कैंसिल हो गया। ठीक है, अरे देखिए पाँच दो दस होता है, दस होता है तो दस बन के एक जीरो और कैंसिल कर देगा, अब बस हो गया। अब इस चार को नब्बे से भाग दे दीजिए तो दो बार में कितना हो जाएगा, पहले दो से देंगे तो पैंतालीस हो जाएगा, फिर पैंतालीस को और देंगे तो क्या होगा, तो बाईस दशमलव पाँच हो जाएगा। ठीक है, यानी बाईस दशमलव पाँच इसका आंसर हो जाएगा। क्लियर है फ्रेंड्स, तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं।
ये रहा नेक्स्ट क्वेश्चन। तो यहाँ देखिए क्या बोला आपसे, किसी वृत्त का त्रिज्या दस प्रतिशत घटा दी जाए तो वृत्त का क्षेत्रफल कितना हो जाएगा। तो फ्रेंड्स इस टाइप का क्वेश्चन आपका हर दिन पूछा गया है, ठीक है। कभी आपका त्रिज्या में पूछा गया है, कभी मैंने आपको बताया था आपसे आयात में पूछा गया था कि चौड़ाई इतना बढ़ा दिया जा रहा है आपका और उसका लंबाई इतना घटा दिया जा रहा है तो क्या उसमें फर्क पड़ेगा। तो इस टाइप का क्वेश्चन आपसे हर बार पूछा जा रहा है, ठीक है। और आज भी आपसे इस टाइप का क्वेश्चन पूछा गया था, आपको घनत्व को लेकर कहा गया था, ठीक है। घनत्व को बोला गया था कि आपका घनत्व का लंबाई, ऊंचाई और चौड़ाई, ये तीनों का आपका कुछ कुछ आपको बता दिया गया था, आपका परसेंट आपका बढ़ा दिया जा रहा था, आपसे पूछ रहा था उसका क्षेत्रफल में कितना प्रतिशत का वृद्धि होगा, ठीक है। तो इस टाइप का क्वेश्चन आज भी पूछा गया था, ठीक है। तो आप लोग देख लीजिए, इस टाइप का क्वेश्चन जरूर पूछा जाएगा, ठीक है। तो मैं आपको बता चुका हूँ सिंपल सा, कभी भी कुछ भी चीज़ आपका बढ़ाए या फिर घटाए तो आपको क्या करना होता है, उसका क्षेत्रफल में क्या असर पड़ता है। तो डायरेक्ट फॉर्मूला क्या था आपका, एक्स प्लस वाई प्लस यहाँ हो जाएगा, यहाँ प्लस होगा और एक्स इंटू वाई मतलब एक्स गुना वाई और बटा सौ, ठीक है। आपको इसको फॉर्मूला में डाल देना है, आपका वही वो नेट आ जाएगा जो आपका परिवर्तन हुआ है, ठीक है। तो यहाँ पास क्या हो रहा है मेरा, तो त्रिज्या में दस प्रतिशत घट रहा है, यानी पहले आपका घट रहा है, फिर क्या हुआ, फिर घटा, अब क्या हो जाएगा आपका दस गुना दस और दोनों जगह माइनस है तो क्या हो जाएगा मेरा प्लस हो जाएगा। तो मेरा दस गुना दस सौ हो गया और बटा सौ है तो मेरा क्या हो गया सौ सौ कट गया, अब एक हो गया तो दस दस बीस हो गया, माइनस बीस और माइनस यहाँ पर प्लस एक, तो क्या हो गया मेरा लास्ट में माइनस उन्नीस हुआ, ठीक है। यानी आपका उन्नीस प्रतिशत आपका उसका त्रिज्या में आपका घट जाएगा, ठीक है, क्षेत्रफल में। तो उम्मीद करता हूँ आप लोगों को समझ आया होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं आपका। ये रहा नेक्स्ट क्वेश्चन। तो यहाँ देखिए क्या बोला आपसे, 180 मीटर लंबे वाली एक ट्रेन को पुल को 18 सेकंड में पार करेगी और एक पोल को 12 सेकंड में पार करेगी, तो पुल की लंबाई बताओ। तो फ्रेंड देख लीजिए इस टाइप का क्वेश्चन अभी मैंने थोड़ी देर पहले आपको कराया था, वहां पास आपको ट्रेन का पूछा था, यहाँ आपसे पुल का पूछा था, बाकी सेम तो है चीज, आपका वही कॉन्सेप्ट लगने वाला है क्योंकि दोनों जगह गति आपका बराबर होने वाला है, ठीक है। तो इसको भी उसी तरीका से आप इसको बना सकते हैं सिंपल सा, ठीक है। तो आपका गति आप लोग जानते हैं, आपका जब गति क्या होता है, आपका गति इक्वल टू क्या होता है, तो आपका डिस्टेंस बाय टाइम। और जब आपका, अब मैं इसको यहाँ पर इक्वल कर लूंगा बराबर दोनों जगह में, तो इसको क्या करना है फिर से सिंपल सा डिस्टेंस क्या हो जाएगा जब आपका खंभा को पार करेगा, तो ये देख लीजिए पोल को पार कर रहा है तो बारह सेकंड में, यानी आपका उस समय क्या होगा, ट्रेन का ही लंबाई होगा, तो जो कि मेरा ट्रेन का लंबाई अब की बार दे दिया है एक सौ अस्सी। और यहाँ से, या फिर एक काम कीजिए, इसको तो आप वैसे बना ही सकते थे, एक चीज़ तो आपको खुद समझ आ जाएगा। देखिए क्या दिया हुआ, आप पहले गति निकाल लीजिए, गति निकाल सकते हैं क्योंकि एक सौ अस्सी मीटर लंबा एक तो ट्रेन आपके पास है ही है, और आपके पास बारह सेकंड में वो आपका पोल को पार करती है, तो उसका गति क्या हो जाएगा, तो एक सौ अस्सी बटा बारह, तो इसको सॉल्व करेंगे क्या हो गया पंद्रह, यानी आपका पंद्रह मीटर पर सेकेंड आपका गति है। अब आपको क्या बोला था, वो आपका पुल का लंबाई बताने के लिए, तो पुल का लंबाई कैसे होगा, तो फिर से आपका speed equal to distance by time, ठीक है। अब स्पीड मेरे पास निकल गया, यानी गति निकल गया, यानी पंद्रह आपके पास है, और डिस्टेंस क्या है ट्रेन का, तो ट्रेन का आपका एक सौ अस्सी और प्लस क्या हो जाएगा, तो आपका पुल का, पुल को मैं एक्स मान लेता हूँ, एक्स हो गया, और यहाँ पास कितना समय लग रहा था तो इसको पार करने में पुल को, तो पंद्रह अठारह सेकंड लग रहा था, तो बस इसको सॉल्व कर लीजिए। तो यहाँ पास क्या हो जाएगा आपका अठारह पचे नब्बे, नौ कैरी अठारह नौ मतलब नौ सत्ताईस हो जाएगा, यानी दो सौ सत्ताईस, और यहाँ पर एक सौ अस्सी प्लस एक्स, तो ये अस्सी, एक सौ अस्सी वहाँ चला जाएगा तो क्या हो जाएगा नब्बे, यानी एक्स का वैल्यू क्या आ जाएगा आपका, तो आपका नब्बे आ जाएगा, ठीक है। तो यानी मेरा पुल का लंबाई क्या है तो नब्बे है। उम्मीद करता हूँ आप लोग समझ आया होगा। चलिए, या फिर हम उस तरीका से भी बना सकते हैं, ठीक है। तो ये रहा मेरा नेक्स्ट क्वेश्चन। यहाँ देखिए क्या बोला आपसे, तीन नल ए बी सी क्रमशः चार छः बारह घंटे में भर सकते हैं, यदि तीनों नल एक साथ खोलने पर कितना समय लगेगी भरने में। तो फ्रेंड सिंपल सा क्वेश्चन है। अब यहाँ देख लीजिए आपका वर्क एंड टाइम से तो पूछा जा रहा है समय और कार्य से। अब यहाँ पर आपका क्या बोला जा रहा है, ये आपका नल से पूछ लिया गया है, यानी ठीक है, ये भी आपका उसी कॉन्सेप्ट पे बेस होता है। यहाँ पर सब क्या बोला आपका तीन नल ए बी सी चार छः बारह घंटे में भर रही है, ठीक है। आपसे पूछ रहा है तीनों मिलकर आपका कितने देर में भर सकेगी। तो फ्रेंड्स उसी तरीके से कीजिए जैसे वर्क एंड टाइम में हम लोग बनाते थे, आपका बोलता था ए उतने दिन में काम करता, बी उतने दिन में काम करता, सी उतने दिन में काम करता, चीज वही है, ठीक है। तो यहाँ पास आपका ए है कितने दिन में काम कर रहा है चार, बी कितने दिन में काम कर रहा है तो ये आपका छः, सी कितने दिन में काम कर रहा है तो बारह, ठीक है। तो आपका तीनों का पूरा काम निकाल लीजिए, यानी कि तीन मतलब क्या, वो जो आपका नल है वो आपका खोलने पर कितना समय लगेगा भरने में, मतलब जो चीज़ आपका भर रहा है उसको पूरा निकाल लीजिए कि आपका कितना है टोटल, यानी आपका वर्क वहाँ निकालते थे क्या टोटल वर्क, तो यहाँ निकाल लीजिए आपका टोटल है कितना भरना है। तो यहाँ चार छः बारह कैल्शियम क्या हो जाएगा तो बारह ही होगा, तो यहाँ आपका तीन हो जाएगा, यहाँ आपका दो हो जाएगा, यानी आपका यहाँ एक हो जाएगा, यानी आपका ए तीन भर रहा है और आपका बी दो दो भर रहा है और सी कितना भर रहा है एक भर रहा है, ठीक है। तो तीनों मिला के कितने भरेंगे एक घंटा में, तो ये मेरा है तीन और दो पाँच और एक छः, यानी आपका छः भरेंगे तीनों मिला के। और मेरा टोटल कितना था तो मेरा टोटल था आपका बारह, ठीक है, हमको बारह भरना था, तो यहाँ छः से भाग दे दीजिए, तभी जाके आपका तीनों कितने अब देर में भरेंगे तो आपका दो, यानी दो घंटा में वो लोग आपका भर देंगे, ठीक है फ्रेंड। तो उम्मीद करता हूँ आप लोगों को समझ आया होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं आपका। तो ये रहा नेक्स्ट क्वेश्चन। तो यहाँ देखिए क्या बोला आपसे, पचास छात्रों के बीच तीस लड़कियां का औसत वजन सोलह केजी है और शेष छात्रों का वजन पंद्रह दशमलव पाँच केजी है, सभी छात्रों का औसत वजन कितना है। तो फ्रेंड सिंपल सा क्वेश्चन है, क्या बोला जा रहा है आपको, पचास छात्रा है, ठीक है, छात्रों है, जिसमें आपका तीस का वजन क्या दे दिया है लड़कियों का, तो आपका वजन सोलह दे दिया है, और आपका शेष जो छात्रों है उसका वजन क्या है पंद्रह दशमलव पाँच है। तो पूछा जा रहा है सभी छात्रों का औसत वजन क्या होगा। तो देखिए तीस लड़कियों थी तो तीस लड़कियों का योग कितना हो जाएगा, मतलब वजन का योग पूरा आपका तीस लड़कियों का, तो क्या हो जाएगा तीस गुना औसत कितना था, औसत सोलह, तो ये कितना हो जाएगा चार सौ अस्सी, सोलह तीन अड़तालीस और एक जीरो लग जाएगा, ठीक है। अब क्या हो गया, अब जो शेष छात्र थे तो कितना होंगे, वो लड़के होंगे, तो लड़के कितने हैं तो बीस होंगे लड़के, क्योंकि पचास था तो तीस लड़की, तो लड़का कितने होंगे बीस होंगे। अब गुना किससे होगा तो आपका औसत से, तो यानी आपका पंद्रह दशमलव पाँच, ठीक है। अब इसको गुना कर लीजिए तो देखिए एक जीरो आपका हटा दीजिए, मतलब आपका जीरो कैंसिल हो जाएगा, तो ये आपका पॉइंट हट जाएगा, तो एक सौ पचपन गुना दो कितना हो जाएगा आपका, तो ये आपका तीन सौ दस हो जाएगा, ठीक है। तो बस जोड़ लीजिए इसका कितना हो रहा है, तो जीरो आठ एक नौ और ये पे चार तीन सात, यानी आपका ये आपका ये हो गया, ठीक है, यानी आपका सेवेंटी नाइन हो गया और ये जीरो है। तो अब क्या है, यानी मेरा पूरा का योग कितना हो गया सभी लोगों का, तो सात सौ नब्बे हो गया, ठीक है, यानी सात सौ नब्बे। और आपसे औसत पूछा सभी का, तो पचास लोग है, तो यानी इसको बस भाग दे दीजिए, तो यहाँ कितना हो जाएगा पंद्रह पच्चीस पचहत्तर या आठ बार में कट जाएगा, ठीक है। तो इसका आंसर हो जाएगा पंद्रह दशमलव आठ, ठीक है फ्रेंड्स। तो उम्मीद करते हैं आप लोगों को समझ आया होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं आपका।
ये रहा नेक्स्ट क्वेश्चन। तो याद है क्या बोला आपसे, छह पैसे एक रुपए का कितने प्रतिशत है। देखिए फ्रेंड्स कंफ्यूजिंग कर सकता है, ठीक है। यहाँ पर क्या बोला आपका, छह पैसे एक रुपए का कितना प्रतिशत है। तो देखिए छह पैसे की बात की गई है और एक रुपए का कितने प्रतिशत है। तो हम लोग जानते हैं एक रुपया कितना होता है, तो एक रुपया आपका सौ पैसे के बराबर होता है, ठीक है। तो यहाँ पर सिंपल है, जब आपका सौ प्रतिशत के बराबर होता है एक रुपया और सौ प्रतिशत ही होता है हम लोग को, तो यहाँ पर छः प्रतिशत होगा क्या, तो आप डायरेक्ट देख के बोल देंगे ये आपका छः प्रतिशत के ही बराबर होगा, ठीक है। तो इसका आंसर आपका छः हो जाएगा, ठीक है। अगर आप सोचेंगे मैथमेटिकली से बनाने के लिए तो बस छः पैसे है तो छः पैसे को आप पहले रुपया में बदल लीजिए, क्योंकि अगर रुपया है यहाँ पास आपके ना तो रुपया में कैसे बदलेंगे, तो छः बटा सौ से इसको भाग दे दीजिए तो आपका क्या हो जाएगा तीन बटा पचास, यानी ये आपका तीन बटा पचास रुपया है, ठीक है, तीन बटा पचास रुपया है। तो बस अब इसको निकाल लीजिए सौ को ऐसे करके, तो आप इसको बनाएंगे घुमा फिरा के, तो लास्ट में आपका आएगा छः ही, ठीक है फ्रेंड्स। तो उम्मीद करता हूँ आप लोगों को समझ आया होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं आपका। ये रहा नेक्स्ट क्वेश्चन। तो यहाँ देखिए क्या बोला गया था आपसे, हाँ ये देखिए चक्रवृद्धि ब्याज और साधारण ब्याज से एक का अंतर से एक क्वेश्चन था, ठीक है। यानी मैं आपको इसका प्रीवियस में भी आपको करा चुका हूँ, आज भी आपका पूछा गया था चक्रवृद्धि ब्याज और साधारण ब्याज का अंतर से एक क्वेश्चन, ठीक है, जिसमें आपको बहुत एक तो मूल राशि दे देता है, जिसमें आपका दो साल के लिए चक्रवृद्धि ब्याज और दो साल के लिए साधारण ब्याज का अंतर दे देता है, और आपको वर्ष देता है दो साल के लिए और ब्याज दर दे देता है, जिसमें आपको बस मूलधन को ही फाइंड करना होता है, ठीक है। तो इस टाइप से आपका आज भी क्वेश्चन पूछा गया था और आपका ये कल भी पूछा गया था और ये आपका परसों भी पूछा गया था, ठीक है फ्रेंड। तो ये आपका लगातार इस टाइप के क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, ठीक है, अलग अलग शिफ्ट में। मगर चलिए आप लोगों को उम्मीद करता हूँ इसका फॉर्मूला पता होंगे दो साल के लिए और तीन साल के लिए भी, ठीक है। यहाँ पर मैं आपको तीन साल के लिए लिख के दिखा देता हूँ, आप लोग दो साल का हमको पता है, आप लोगों को पता होगा, ठीक है। तो तीन साल का अगर जिन लोगों को नहीं पता, अगर आपसे तीन साल का भी पूछ लिया जा सकता है, ठीक है। तो यहाँ पास आपका क्या हो जाएगा तीन साल के लिए फॉर्मूला, तो देखिए ये आपका सम इक्वल टू क्या हो जाएगा, तो सम इक्वल टू आपका हो जाता है यहाँ पर डिफरेंस, यानी आपका अंतर गुना सौ गुना सौ गुना सौ, ठीक है। ये आपका तीन ठो सौ होगा अब, ठीक है। और जब आपका दो साल के लिए में दो ठो सौ होता है, आप क्या भाग किससे देते हैं, तो आपका भाग देते हैं रेट से, ठीक है। जो आपका रेट रहेगा तो रेट इंटू रेट इंटू तीन साल के लिए में क्या होता है, तो तीन सौ प्लस रेट, ठीक है। ये तीन साल का निकालने का फॉर्मूला होता है, ठीक है। तो आप लोग इसको देख सकते हैं। और एक याद मुझे आया अभी कि एक टाइप का और क्वेश्चन पूछा गया था आज ही के दिन, और आपका ये शाम के शिफ्ट पूछा गया था, उसमें आपको क्या दे दिया गया था, चक्रवृद्धि ब्याज था कोई कोई आपका जो आपका सम है वो आपका चक्रवृद्धि ब्याज दो, मतलब कि बता रहा था कि दो साल में आपका वो चक्रवृद्धि चक्रवृद्धि ब्याज इतने हो जाते हैं, ठीक है। आपसे सिर्फ आपका ब्याज दर पूछा गया था, ठीक है। मान लीजिए अगर मैं आपको समझाना चाहूँ तो अगर बोला जा रहा है कि तीन हज़ार रुपया आपका हो जा रहा है दो साल में, और फिर वही पाँच साल में आपका हो जा रहा है, मतलब आपका पाँच साल में तीन साल में अगर तीन हज़ार रुपया हो रहा है तो पाँच साल में आपका ये पाँच हज़ार हो जा रहा है। तो आपसे इसी तरीके से बोला था ब्याज दर से चक्रवृद्धि ब्याज से बढ़ रहा है, तो आपसे पूछा था क्या उसका ब्याज दर बताइए, मतलब कितने ब्याज दर से वो आपका बढ़ रहा है, ठीक है। इस टाइप से आपका एक आज क्वेश्चन पूछा गया था, ठीक है। तो आप लोग उसको भी देख सकते हैं फिलहाल।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं आपका। तो यहाँ देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोला गया आपसे, ए और बी मिलकर किसी काम को छः दिनों में कर सकते हैं तथा ए अकेले उस उसे आठ दिन में करता है, तो बी अकेले कितने दिनों में करेगा। तो फ्रेंड सिंपल सा क्वेश्चन है, ए बी कोई काम को आपका छः दिन में कर रहे हैं और बोला जा रहा है ए अकेला अकेला उस काम को आठ दिन में करता है, तो पूछा जा रहा है कि बी अकेले कितना दिन में करेगा वो काम को। तो ठीक है, सिंपल सा आप इसको एलसीएम से ही बना सकते हैं या एक डायरेक्ट फॉर्मूला भी होता है, ठीक है। तो आप लोग इसको किस तरीके से बनाएंगे, तो इस तरीका से ही आप लोग बनाएंगे। ए बी है वो आपका कितना दिन में कर रहा है, तो ये आपका छः दिन में कर रहा है, और आपका ए अकेला काम कितना दिन में कर रहा है, तो आपका आठ दिन में कर रहा है। तो टोटल काम कितना हो जाएगा आपका, इसका एलसीएम निकालेंगे तो चौबीस, और यहाँ से आपका एक ए बी दोनों मिलकर कितने एक दिन में काम करेंगे, तो आपका चार काम करेंगे, और आपका ए अकेला कितने दिन में काम करेगा, मतलब एक दिन में, तो एक दिन में आपका ये तीन काम करेगा, ठीक है। अब देखिए ए आपका एक दिन में तीन काम कर रहा और बी आपका एक दिन में मतलब का ए बी दोनों मिलकर कितने काम कर रहा है, तो चार काम कर रहे हैं। और यहाँ पर आपको पता चल गया कि ए आपका अकेला तीन दिन कर रहा तो बी कितना कर रहा है अकेला एक दिन में काम, तो एक ही काम कर रहा है। तो आपको पता चल गया जब बी का जब एक दिन में अकेला काम कर रहा है एक ठो, तो अब आपका टोटल काम कितना था, तो चौबीस था। तो अब बी अकेला एक दिन में काम कर रहा है तो कितने दिन लगेंगे, तो उसको चौबीस ही दिन लगेंगे, ठीक है फ्रेंड्स। तो उम्मीद करते हैं आप लोगों को समझ आएगा। या फिर आपको इसका एक फॉर्मूला होता है, मैं आपको बता देता हूँ, इसको भी आप इसको डायरेक्ट उस सब का झंझट से बिना पढ़े आप डायरेक्ट बना सकते हैं। तो कुछ नहीं करना है, छः गुना आठ गुना दो, चार यहाँ से कट जाएगा, छः छः चौबीस, ठीक है। तो इसका आंसर ऐसे भी बन सकता था। यहाँ पास आपको दोनों दिन को जो दोनों का काम है दोनों को गुना कर देना और दोनों का बीच का अंतर ले लेना, जो दिन का अंतर है, ठीक है। यहाँ से आप इसको बनाएंगे तो आपको दे देगा बी का काम, ठीक है। और इसी तरीका से जब आपको अकेले अकेले काम दे दिया जाए ए और बी का, कि अगर ए आपका दस दिन में करता, बी अगर बीस दिन में करता, तो पूछा जाए कि आपका दोनों मिला के कितने दिन में करेंगे, तो इस समय क्या करना होता है, तो दस गुना बीस और जोड़ दीजिए तीस से, ठीक है। तीस से मतलब जोड़ के बस इसको सॉल्व कर लीजिए, यानी बीस बटा तीन। तो इस तरीका से आप जब उसमें कर सकते हैं, और इस वाले में क्या करना होता है, सिर्फ वो घटाना होता है, ठीक है फ्रेंड्स। तो उम्मीद करते हैं आप लोग समझे होंगे, और ये मैंने आपको कल भी बताया था, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं आपका। ये रहा नेक्स्ट क्वेश्चन। यहाँ देखिए आपका एक एलसीएम एचसीएफ से पूछा गया था जो आपका नंबर सिस्टम के पार्ट में आता है, ठीक है। उसमें आपको सिंपल सा आपका ये पीछ पे आपका ये परसों भी दे दिया जा जा चुका है, ठीक है। इस टाइप का क्वेश्चन आ चुका है, ठीक है। तो इसलिए मैंने यहाँ पर क्वेश्चन को नहीं लिया, जिसमें आपको एलसीएम एचसीएफ दे देता है और आपको पहला नंबर भी दे देता है, आपको दूसरा नंबर को आपको खोजने बोलता है, ठीक है। तो आपको सिंपल से इसको बना सकते हैं, उम्मीद करते हैं आप लोग। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं आपका। तो ये रहा नेक्स्ट क्वेश्चन। तो आज का नेक्स्ट क्वेश्चन में ये लीजिए, देख लीजिए आपका ये भी क्वेश्चन रिपीट हो चुका है, जिसमें आपको एक आयात है, आयात में आपको विकर्ण दे दिया रहता है, ठीक है। जैसे यहाँ मैं लिख दिया हूँ, विकर्ण आपको दे दिया गया था और लंबाई भी आपको दे दिया गया था उस आयात का, आपसे चौड़ाई पूछी गई थी, ठीक है। तो यहाँ बस आपको फॉर्मूला आने चाहिए विकर्ण के, यानी आपको L square plus B square, और जिससे आप विकर्ण निकाल लीजिएगा, विकर्ण से आप मतलब विकर्ण निकाल के विकर्ण को बराबर कर दीजिएगा और आपका लंबाई को लेके, मतलब लंबाई से लेके आप उसको ब्रेथ को निकाल सकते हैं, ठीक है। आपको उसी को निकालना था, ठीक है फ्रेंड्स। और यहाँ पर एक चीज़ और मैं आप लोगों को बोलना चाहता हूँ, ये तो सिंपल सा था। आज आपका क्वेश्चन क्या हुआ लास्ट शिफ्ट में, यानी आपका थर्ड शिफ्ट में क्या हुआ है आपका, वहाँ पास आपसे सिलेंडर से भी आपको क्वेश्चन पूछ लिया गया है, ठीक है। आपका सिलेंडर से क्वेश्चन पूछा है, और क्यूबाइड से भी क्वेश्चन पूछा गया है और स्क्वायर से भी रिलेटेड क्वेश्चन पूछा गया है, ठीक है फ्रेंड्स। तो यहाँ पास आपका ओवरऑल अगर बात करें 11 तारीख से जो आपका एग्जाम आज तक चला है उसमें आपका मेंसुरेशन पार्ट में, मतलब आपका एडवांस मैथ में वो सभी चीज़ को छू छुआ जा चुका है। मतलब आपका बात करें आपका सिलेंडर से भी क्वेश्चन बन चुके हैं, आपका गोल से यानी आपका गोल से गोला से भी क्वेश्चन जब पूछा जा चुका है, फिर आपका यहाँ पर घनब से भी क्वेश्चन पूछा जा चुका है, घन से भी क्वेश्चन पूछे जा चुके हैं, वर्ग से भी पूछे जा रहे हैं, ठीक है। तो ये सारा मेंसुरेशन में लगभग लगभग आपका सभी से आपका क्वेश्चन टच कर दिया गया है, ठीक है। तो मैं बोलना चाहता हूँ कि क्वेश्चन हार्ड नहीं आ रहा है, बस आपको सभी का क्षेत्रफल, एरिया, वॉल्यूम जो जो होता है आपको सारा कुछ आपको फॉर्मूला आपको पते होने चाहिए, ठीक है फ्रेंड्स। तो उम्मीद करता हूँ ये आप लोगों को, आप लोग इसको बस देख लीजिए, आप लोग इसको तैयार करके रखिए ताकि अगर आपसे शिफ्ट में पूछा जाए तो आपको कोई भी परेशानी ना हो, ठीक है फ्रेंड्स। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं आपका। तो ये रहा फ्रेंड्स मेरा नेक्स्ट क्वेश्चन और मेरा आज का लास्ट क्वेश्चन। तो यहाँ पास मैं इस क्वेश्चन को नहीं बनाऊंगा, आप लोग इस क्वेश्चन को बना के मुझे कमेंट करके बताइएगा, ठीक है। तो ये आपको मैं पढ़ देता हूँ, किसी रकम को 12% आपका चार चार तिरालीस दशमलव पाँच रुपये है तो रकम ज्ञात कीजिए, मतलब आपको रकम पूछा है, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ आप लोग क्वेश्चन समझ गए। तो फ्रेंड्स इसका आंसर आप लोग मुझे कमेंट करके बताइएगा, ठीक है। और फ्रेंड्स यहाँ पर मैं बोलना चाहता हूँ कि ऐसे अभी मेरे पास अभी और क्वेश्चन बचे हुए थे, मगर वो सारे क्वेश्चन आपका कल के और परसों के जो मैंने वीडियो बनाया था उसमें से सारा क्वेश्चन आपका मिलता जुलता है, ठीक है। मैंने इसलिए मैंने इस क्वेश्चन को यहाँ नहीं लिया, ठीक है। तो आप उस सारा क्वेश्चन को देख सकते हैं और आने वाले दिनों में जो भी क्वेश्चन आप हो रहा है मैं आपको अपडेट कराता जाऊंगा। आप उस सब क्वेश्चन को प्रैक्टिस करके चलिए और आराम से आपका मैथ तो ईजी सेक्शन पूछ ही जा रहा है, मतलब आपका मैथ ईजी पूछा जा रहा है, आप उस समय और जल्दी जल्दी बना सकते हैं, ठीक है। तो चलिए ये वीडियो को अब यही वाइंड अप करते हैं। तो उम्मीद करता हूँ फ्रेंड्स आपको आज का सेशन पसंद आया। अगर सेशन पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके अपना सपोर्ट जरूर दिखाइएगा और यदि हमारे चैनल पर पहली दफा है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए, ठीक है फ्रेंड्स। तो मिलते हैं फ्रेंड किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।